गर्भावस्ता के दोरान जो है बच्चा आप से कब कनेक्ट होता है? आप उसके करेक्टर को कब बिल्ड कर सकते हैं? वो आपकी बाते जो है कब सुनना शुरू करता है? यानि कि उसको सुनने की श्यमता किस समय पूर्ण रूप से मिल पाती है? साथी साथ वो आपके साथ साथ किस समय जो है connect होता है तो friends मैं रिखा नारायन आप सब का आपके अपने ही चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करती हैं आप सब कैसे हैं उमीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे बहुत स्वस्थ होंगे जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि आज जो हम बात कर रहे हैं कि जो बच्चा है गर्वावस्ता के दोरान उसको सुनने की श्यमता कब उसकी जाकरत होती है कब वो आपके साथ connect होता है और आप ऐसे कौन-कौन से काम करें जिससे की बच्चे का character जो है वो गर्व में ही पूरी तरह से जैसा आप बच्चा चाहते हैं उसी तरीके का हो जाए तो जो लगबग 18 हफता यानि प्रेगनेंसी को आपके 18 हफते हो गए है तो उस समय जब जो आप सोचते हैं जो सुनते हैं जो चीजे आप महसूस करते हैं वही आपका बच्चा धीरे-धीरे करके महसूस करना शुरू करता है सबसे पहले जो बच्चे को connect करती है आपके होती है वह connect हो जाती है उसको बच्चा सुनने लगता है महसूस करने लगता है और आपके साथ जो connection होता है वह उसका बनना शुरू हो जाता है जब गरवावस्ता में वह पूरी जो पान बाटर बैक जो होता है उसके अंदर रहता है उसको बाहर की आवाजे शुरुआत में बिल्कुल भी सुनाई नहीं देती वह उसका बाहर के environment से connection बिल्कुल नहीं होता सबसे पहला connection अपनी मा के साथ होता है क्योंकि मा उसके लिए संपोन जगत के समान होती हो समय और सबसे पहले वह मा की धड़कनों को ही सुनता है उसका मैं बात मैं बताऊंगी कि आपको कैसे पता चला कि आपके साथ उसका connection सबसे पहले हुआ तो आज हम बात कर रही है कि जो 18 हफता होता है उसमें बच्चे की जो सुनने की शर्ती होती है वो जो है develop हो जाती है उसके बाद 24 में हफते में 24 से 27 में हफते तक बच्चा पूर्ण रूप से जो है सुनने की श्यमता जो ह होती है महसूस करने की श्यमता जो होती है उसके अंदर पूरी तरह से आ जाती है और वो बहार के पूरे environment को अपने अंदर जो है समाने की कोशिश करता है पूरा सुनने की कोशिश करता है क्योंकि गर्भ में जब हम उसके साथ connect करते हैं उसके साथ बाते करते हैं तो वो उस character है वो उस समय आप जैसा चाहें उस तरीके से build up कर सकते हैं क्योंकि जैसा आप बोलेंगे क्योंकि जैसा आप बोलेंगे जैसा आप पहवार करेंगे जैसी आप सोच रखेंगे वैसा ही आपके बच्चे के उपर पूरी तरह से असर होता है और वो पूरा ध्यान रखता है कि बाहर जो है क्या हो रहा है जब हम शुरुआत करते हैं कि अपनी पूजा पाट के लिए बोला जाता है जो गर्ब संसकार के जरिये कहा जाता है तो जो गर्ब संसकार दिये वो गर्ब में ही बच्चे को आप से पूरी तरह से बिल्ट कर सकतें जैसा आप बच्चा चाहें वैसा गर्ब में ही पूरी तरह से कर सकते दे क्योंकि उसका रीजिन यह है आप जो सोच रखेंगे वह उसके साथ connect कीजिए अगर आप चाहते हैं आपका बच्चा किसी फिल्ड में जाए उबहां तरक्की करे तो उसके लिए जो है आप उसको गर्ब से ही शिक्चा देना शुरू कर सकते हैं ऐसा हमारे पुरानों में और वेदों में कहा गया है अब आपको करना क्या है connection कैसे आपको बाहर का जो connection है environment का connection है उसके साथ उसको connect कैसे करना है आपको एक हाथ अपना गर्ब पे रखना और जो आप उसको बनाना चाहते हैं जो सोचना चाहते हैं उसके विशे में वो पूरी तरह से उसके साथ connect होई है और कहिए कि हम आपसे बाते कर रहे हैं आप हमारी बाते सुन रहे हैं तो आप continuously अगर उसके साथ रोज connect होते हैं रोज आप उसके साथ बाते करते हैं तो वो आपकी बातों का जवाब अपने movement के जरीए देता है ये बहुत scientific reason है पूरी तरह से जो है इसको पूरी तरह से माना है 24-27 हफते में पूरी तरह से connect होता है उसके बाद जैसे जैसे उसका size बढ़ता है जैसे जैसे weeks बढ़ते है तो उसको पूरी बातों का पता चलता है पूरा ध्यान देता है वो आपके उपर और पूरा connect रहता है अब बताते हैं कि जैसे आमने पहले कहा कि वह मा के साथ सबसे ज बच्चे को लिया जाता है तो वो आपकी धड़कनों को महसूस करते ही जैसे मा के पास आएगा वो तुरंग चुप हो जाता है तो यह सबसे बड़ा कनेक्शन होता है मा और बच्चे का तो आपको जो है पूरा ध्यान रखना है अच्छा साहित्य पढ़ना है अच्छे एंव हानला कि बोल दो सकता नहीं है लेकिन महसूस पूरा कर सकता है आपको बता सकता है अपने हरकतों के जरी है कि हाँ मैं आपको जानता हूँ तो आप जो है आज की जानकारी आप सभी को कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्षन में बताएं और जो भी चैनल पढ़नाई है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है आपके कोई और फ्रेंट सर्किल में भी प्रेगनेंट है तो आप उनके साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्षन में लिख सकते है आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद खुश रहे, स्वस्त रहे, मस्त रहे, तैंक्यू